आज आपको हम एक लालची लोमरी की कहानी सुनाते है लालची लोमरी की कहानी में ये है कि एक बार की बात है एक जंगल में एक चालाक लोमरी रहा करती थी गर्मियों के दिन थे और वह भूख से परेशान होकर जंगल में भटक रही थी बहुत देर जंगल में भटकने के बाद लोमरी को एक खरगोश मिला लेकिन खरगोश मिलने के बाद लोमरी ने खरगोश को खाने की बजाए उसे छोड़ दिया क्योंकि वह इतना छोटा था कि उसे खाने से लोमरी का पेट कहा भरने वाला था इसके बाद लोमरी आगे बड़ी फिर से जंगल में भटकने लगी कुछ देर जंगल में भटकने के बाद भूखी लोमरी को एक हिरन गेर दिखा हिरन को देखते ही लोमरी के मूँ में पानी आ गया लोमरी हिरन को पकड़ने के लिए उसके पीछे दोरने लगी लोमरी ने अपनी पूरी ताकत से हिरन का पीछा किया पर हिरन लोमरी की पकर में नहीं आया अब लोमरी खाने की तलाश में बहुत ही ठक चुकी थी जब लोमरी के हाथ हिरंदी नहीं लगा तो लोमरी सोचने लगी कि इससे अच्छा होता वह छोते से खरगोश को ही खा लेती जिसको उसने छोड़ा था कुछ देर आराम करने के बाद लोमरी खरगोश को धूंदने के लिए फिर से जंगल में भटकने लगी जंगल में खरगोश को धूंदते हुए लोमरी वहाँ पहुची जहां उसमें खरगोश राबिट को देखा था लेकिन लोमरी को वहाँ खरगोश नहीं दिखा तक हार कर लोमरी को अपनी गुफा में लोटना पड़ा जिसके बाद कई दिनों तक भूखी लोमरी अपनी गुफा में भूखा रहना पड़ा और बहुत दिन बीट जाने के बाद लोमरी को खाना मिला कहानी की सी, उप्रोप लोमरी की कहानी से हमें ये शिक्षा मिलती है कि हमें लालच नहीं करना चाहिए यदि लालच की ये बिना संतोशी जीवन जीते हैं तो आप सुखी रहते हैं इंदी में लालच का मुहावरा भी है कि लालच बुरी बला है अगर कहानी पसंद रहे तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें